बहुत सारे किसान भाई आम की खेती करते हैं, मगर जब हमारे आम के पौधे में फूल बनने की अवस्था होती है, यानी मार्च से अप्रैल के मध्य जब हमारे पौधे में फूल यानी कि बौर बनता है तो उसमें फफूंदीजनक और कीटनाशक रोगों का खतरा बढ़ जाता है। अगर सही समय पर सही दवा का प्रयोग नहीं किया जाता है तो काफ़ी ज़्यादा बौर को प्रभावित करती हैं। इससे हमारे पौधे में आम की संख्या कम हो जाती है। छोटी सी गलती के कारण हमें आम की सही प्राप्ति नहीं हो पाती है। किसान भाइयों, अब हम बात करेंगे इस दवा के बारे में। यह दवा क्रिस्को कंपनी की जोश seventy percent W D G है। इसकी केमिकल की बात करें तो इमिडाक्लोप्रिड सत्तर percent W D G insecticide दवा है। किसान भाई, अगर आप छोटे किसान हैं, यानी कि चार से पाँच पेड़ लगे हैं, तब भी आप इसका प्रयोग ज़रूर करें। यह पैकेट तीस रुपये का आपको मार्केट में मिल जाएगा। आप अपने पेड़ के हिसाब से इसका स्प्रे कर सकते हैं। किसान भाई, आप प्रति एक ग्राम एक लीटर पानी में मिलाकर अपने पेड़ के हिसाब से इसकी मात्रा रख सकते हैं। अगर आपके पास 10 पेड़ हैं तो आप 10 ग्राम इमिडाक्लोप्रिड और 10 लीटर पानी को मिलाकर आप अपने आम के पेड़ पर स्प्रे कर सकते हैं। किसान भाइयों, छोटी सी गलती के कारण हम अपने पेड़ में आए हुए बौर को बर्बाद कर देते हैं और आम की संख्या कम हो जाती है। किसान भाई, अगर आप अपने पेड़ में आमों की संख्या बढ़ाना चाहते हैं तो यह स्प्रे ज़रूर करें, आपको बेहतर रिजल्ट मिलेगा। किसान भाइयों, आशा करते हैं जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान।